Welcome to Lily artist fabric works. कल मैंने आपको दिखाया था ये डिज़ाइन बैंगल की हेल्प से आप कैसे ड्रॉ कर सकते हैं। वो वीडियो आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। तो आज मैं आपको ये वीडियो पेंट करके दिखाऊंगी, जैसे कि आप लोगों की रिक्वेस्ट थी। सबसे पहले मैं आपको कलर शो कर रही हूँ, पॉज करके आप नाम पढ़ लीजिएगा। ये ब्रश मैं यूज़ करने वाली हूँ। आप लोगों की बहुत रिक्वेस्ट रहती है कि मैं ब्रश की डिटेल के लिए, तो वीडियो ध्यान से देखा करिए। मैं शुरू में या फिर बीच में कहीं पे भी आपको ब्रश शो कर देती हूँ कि मैंने कौन सा ब्रश यूज़ किया है, तो वहाँ से आप पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं और परचेज़ कर सकते हैं। कुछ वीडियोस मैंने बनाई है कि इस पर आप देख के ये जान सकते हैं कि कौन सा ब्रश आपको परचेज़ करना है, तो वो वीडियो भी मैं आपको लास्ट में दे दूँगी या यहाँ आई बटन पर क्लिक करके देख लीजिए। अब आगे वीडियो में हम देखेंगे किस तरीके से इस border design को मैं पेंट कर रही हूँ। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें और वीडियो को कंप्लीट वॉच करें। मेरा बहुत ही एफर्ट होता है कि मैं आपको न्यू painting design सिखाऊं और मैं बहुत ही मेहनत से आपके लिए वीडियोस बनाती हूँ, डिज़ाइन बनाती हूँ, तो आप भी प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें और वीडियो को कंप्लीट वॉच करें। तो मैंने डिज़ाइन को सबसे पहले ब्राउन कलर से कनेक्ट कर दिया था और अब मैं लीव को पेंट करना शुरू कर रही हूँ। आपको बैकग्राउंड से जो भी वॉइस आ रही है उसको इग्नोर करिएगा, क्योंकि आज कॉलोनी में बच्चे बहुत ज़्यादा शोर कर रहे हैं, उनकी छुट्टियां हैं। तो हम अपनी पेंटिंग पे ध्यान देते हैं और उसको सीखेंगे कि कैसे पेंट कर सकते हैं।
आप लोग देख रहे हैं इसी तरीके से स्टेप बाय स्टेप मैंने सारी लीव को पेंट कर लिया। अब उसको कनेक्ट करना शुरू कर रही हूँ। ये पार्ट मुझे सबसे ज़्यादा सेटिस्फाइंग लगता है जब आप पेंट करके कनेक्ट करते हैं। तो इस तरीके से हम कनेक्ट करेंगे। अब देखिए ब्राउन पहले मैंने कर लिया था और जब ग्रीन से कनेक्ट कर रही हूँ तो कितना अच्छा इसका लुक आ रहा है। I hope कि आपको वीडियो बहुत पसंद आ रही होगी। वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक कर दें और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। अब देखिए मैं फ्लावर को पेंट करना शुरू कर रही हूँ। ये सिंपल फ्लावर है और मैं आपको सिंपली पेंट करना भी बताऊंगी। इस डिज़ाइन को ड्रॉ करने के लिए मैं आपको जो ट्रिक बताया है वो पार्ट वन में थी, वो वीडियो भी आप ज़रूर देखिएगा। मैंने आपको दे दी है वीडियो, एंड में भी दे दूंगी। अगर आपने नहीं देखा है कि किसको कैसे ड्रॉ करेंगे तो बहुत ही मैंने इजी ट्रिक बताई है, ज़रूर देखिएगा। आप देखिए हम फ्लावर को पेंट कर रहे हैं और आपको देख के ही समझ आ रहा होगा कि हम किस तरीके से इसको पेंट कर रहे हैं। सबसे पहले तो मैंने वाइट कलर को फिल कर लिया था इवनली और उसके बाद देखिए किस तरीके से आउटलाइन कर रही हूँ और नीचे के साइड पे शेड दे देंगे इस तरीके से। अब देखिए वन बाय वन मैं पेंट करूँगी तो आपको देखना है कि मैं कौन-कौन सा कलर इसमें लगाऊंगी, कौन-कौन सा कलर यूज़ करने वाली हूँ।
जिस जिस फ्लावर में मुझे रेड कलर यूज़ करना था, मैंने सबसे पहले उसी को पेंट कर लिया है। देखिए, आपको भी इसी तरीके से करना है। रेड फ्लावर में पराग डालने के बाद अब देखिए हमारा दो फ्लावर बचा है, उसमें मैं अब दूसरा कलर यूज़ कर रही हूँ जो कि है sky blue. देखते हैं कि अब मैं इसको कैसे पेंट करूँगी।
तो देखिए sky blue फ्लावर को पेंट करने के बाद जब मैं उसमें पराग डालूंगी वाइट तो ये वो कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। और इसी तरीके से जो हम कली बनाने वाले हैं, जो हमारी बची हुई है, उसको भी हम पेंट करेंगे। देखिए ये हमारी डिज़ाइन आपको लग रही होगी कम्प्लीटली पेंट हो चुकी है। अब जो मैं लास्ट इसमें करने वाली हूँ वो है नस डालना। तो चलिए जल्दी जल्दी नस डाल लेते हैं और हमारी डिज़ाइन हो जाएगी कम्प्लीटली पेंट। I hope कि आपको बहुत पसंद आई होगी। आप कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आपको कैसा लगा इसको पेंट करने का तरीका, इसको ड्रॉ करने का तरीका। आप इसको ज़रूर पेंट करिएगा और मेरे साथ शेयर करिएगा। I hope कि आप इसको ईज़िली ड्रॉ कर लें। Fabric painting के और वीडियोस आप चैनल पे विजिट करके देख सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू डिज़ाइन के साथ। Till then take care, bye bye.